Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाने जा रहे हैं matar mangodi ki sabji. फ्रेंड्स, matar mangodi ki sabji अक्सर सर्दियों में ही बनाई जाती है। तो चलिए फिर बनाते हैं टेस्टी सी matar mangodi ki sabji. इसे बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, उसके अंदर तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला था। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद आधा छोटा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डाली है। अच्छे से चटक जाने के बाद अदरक और लहसुन का मैंने इसके अंदर पेस्ट डाला है और फिर मैंने बारीक कटी हरी मिर्च डाली है दो। गोल्डन होने तक मैंने इन्हें भून लिया है। मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इन्हें भून लिया है। फिर मैंने एक बाउल भर के मटर लिए हैं। मटर अच्छे से मैंने धो के इसमें डाल दिए हैं। तो मटर और मैंने इसके अंदर डाली है गोभी। मुझे सब्ज़ी के अंदर गोभी भी पसंद है, इसलिए मैंने डाल दी है। फूल गोभी मैंने डाल दी है एक बाउल भर के। अगर आपको गोभी पसंद नहीं हो तो आप सिर्फ मटर और मंगोड़ी की सब्ज़ी ही बना सकते हैं, पर मुझे इसके साथ गोभी भी पसंद है तो मैंने डाल दी है। फिर आधा छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक के साथ अच्छे से मैंने इन्हें भून लिया है। दो मिनट लो फ्लेम पे भून लिया है मैंने इन्हें। फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फिर मैंने इसके अंदर डाले हैं मसाले। तो आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा छोटा चम्मच ही मैंने इसके अंदर डाला है धनिया पाउडर और दो छोटे चम्मच मैंने इसके अंदर डाले हैं लाल मिर्च पाउडर। आप मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रखें। मसाले डालने के बाद मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और इसी तरह से मैंने मीडियम फ्लेम पे दो मिनट तक अच्छे से इसे पकने दिया है ताकि ये जो मसाले हैं वो भी इसके साथ अच्छे से पक जाए। फिर मैंने आधा ग्लास इसमें गुनगुना पानी डाला है, ठंडा पानी नहीं डालना है। तो गुनगुना पानी डाल के फिर से मैंने दो मिनट पका लिया है। और अब मैंने इसमें डाली है मंगोड़ी। मंगोड़ी मैंने खुद घर पे बनाई थी फ्रेंड्स, तो इसकी वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, वो भी जाके आप ज़रूर देखिएगा। बाज़ार की मंगोड़ी मैंने यूज़ नहीं की है, तो घर की मंगोड़ी मैंने इसके अंदर डाल दी है। अच्छे से सेक के मैंने इसमें मंगोड़ी डाली है। आपके पास घर की बनी हुई मंगोड़ी नहीं हो तो फ्रेंड्स आप बाज़ार वाली मंगोड़ी भी यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने इसके अंदर आधा ग्लास और गुनगुना पानी डाला है और दो मिनट फिर से पका लिया है। तो इसने ऑयल रिलीज कर दिया है और अच्छे से पक चुकी है सब्ज़ी। फिर मैंने बारीक कटे टमाटर डाले हैं, फिर से दो मिनट पका लिया है ताकि टमाटर भी अच्छे से पक जाए। अच्छे से दो मिनट पकने के बाद मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। हमारी टेस्टी मटर और मंगोड़ी की सब्ज़ी बनके तैयार है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए फ्रेंड्स, कितनी लजीज सब्ज़ी बनी है, मेरा तो अभी से खाने का मन कर रहा है। फिर मैंने इसे बाउल के अंदर सर्व कर लिया है। तो सर्दियों में आप भी इस टेस्टी सब्ज़ी को एंजॉय करें। फ्रेंड्स, अगर आपको ये कलरफुल सब्ज़ी और टेस्टी सब्ज़ी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करना ना भूलें और प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much friends.